नमस्कार, स्वागत है आपका India News Haryana में। मैं हूं आपके साथ संगीता यदुवंशी। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं फटाफट अंदाज में। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि सदन चलाना सरकार की जिम्मेदारी है, हम सिर्फ लखीमपुर खीरी मामले पर चर्चा चाहते हैं। राहुल गांधी ने कहा, केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा को बर्खास्त किया जाए और हम लद्दाख की आवाज सदन में उठाना चाहते हैं। विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन, सत्र की कार्यवाही के दौरान नौकरियों के मुद्दे पर हंगामे के आसार। शीतकालीन सत्र में विपक्ष के काम रोको प्रस्ताव पर भी होगी चर्चा। इस दौरान मुख्यमंत्री विपक्ष के आरोपों का देंगे जवाब। सदन में आज तीन विधेयक पेश होंगे, जिसमें प्रश्नकाल में विधेयकों की तरफ से सवाल पूछे जाएंगे। इनेलो विधायक अभय चौटाला भी सवाल करेंगे। अभय चौटाला पराली के मुद्दे पर सवाल पूछेंगे तो वहीं बीबी बत्रा, कृष्ण मिड्ढा और प्रमोद विज भी सवाल करेंगे। कैबिनेट मंत्री अनिल विज ने दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को निशाने पर लेते हुए कहा कि केजरीवाल लोगों को भटकाने का काम करते हैं। मंत्री अनिल विज ने कहा कि केजरीवाल मतदाताओं को गुमराह करने के लिए जुमले फैला रहे हैं। पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह और bjp की ही जीत होगी। फरीदाबाद के सेक्टर सैंतीस में कश्मीर भवन की वर्षगांठ के अवसर पर केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर का कश्मीरी पंडितों ने पगड़ी पहनाकर स्वागत किया। केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा कि कश्मीरी समाज के लोगों का देश की राजनीति और देश की संस्कृति विरासत में बड़ा योगदान है। मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा कि सभी कश्मीरी पंडित देशभक्त हैं और देश के लिए ही जीते हैं। कश्मीर के राजनीतिक हालात खराब होने की वजह से कश्मीरी पंडितों को अपने ही देश में शरणार्थी बनकर रहना पड़ रहा था। मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा कि फरीदाबाद में भी बहुत कश्मीरी पंडित हैं जो इस समाज का अंग है। इन सभी कश्मीरी पंडितों के लिए जल्द ही एक भव्य कश्मीर भवन का निर्माण किया जाएगा। फरीदाबाद में इसी ही मंडल की कार्यकारिणी बैठक में पूर्व उद्योग मंत्री विपुल गोयल पहुंचे और कार्यकर्ताओं से पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाने का आह्वान किया। दरअसल पार्टी आलाकमान ने पूरे प्रदेश में तमाम विधायक और मंत्री सहित सभी नेताओं की मंत्री स्तर पर कार्यकर्ताओं और कार्यकारिणी बैठक लेने की जिम्मेदारी लगाई है। इसमें पूर्व उद्योग मंत्री विपुल गोयल को सीही मंडल का पालक बनाया गया है। इसी कड़ी में पूर्व उद्योग मंत्री विपुल गोयल ने सेक्टर सात डी में हुई मंडल कार्यकारिणी की बैठक में हिस्सा लिया। पूर्व उद्योग मंत्री विपुल गोयल ने मंडल स्तर के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सभी का मनोबल बढ़ाया और पार्टी की गतिविधियों को जन जन तक पहुंचाने के लिए कार्यकर्ताओं को पार्टी नीतियों के बारे में बताया। बल्लभगढ़ में पानी की किल्लत को दूर करने के लिए कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा के बड़े भाई दीपक चंद शर्मा ने वार्ड नंबर 40 में लगाए गए ट्यूबवेल का उद्घाटन किया।
अठारह और उन्नीस दिसंबर को एचटेट की परीक्षा शांतिपूर्ण तरीके से हुई। अब बीस से पच्चीस दिनों में परीक्षा का परिणाम घोषित किया जाएगा। एचटेट की परीक्षा में एक लाख सत्तासी हजार नौ सौ इक्यावन अभ्यर्थियों ने दो सौ इक्यानवे परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा दी। परीक्षा देने वालों में एक लाख उनतीस हजार से ज्यादा परीक्षा देने वाली महिला शामिल है। एचटेट की परीक्षा के दौरान शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने तेईस नकलचियों को पकड़ा है। अब ओएमआर शीट्स को कड़ी सुरक्षा में रखा जाएगा। कैथल प्रशासन ने फरमान जारी किया है कि अधिकारी हो या आमजन, no corona vaccine no office entry. Ambala को निर्मल बनाने के लिए नगर निगम ने अनोखी पहल शुरू की है। अंबाला के बीस वार्डों में निगम के दस अधिकारियों द्वारा गोद लिया गया है। अब वार्ड में नए विकास कार्यों और समस्याओं का हल करवाने की जिम्मेदारी उस अधिकारी की होगी जिसने वार्ड को गोद लिया है। निगम अधिकारी के अनुसार शहर में नालियों को कवर करने, नालों पर बने अवैध निर्माण को हटाने का काम जल्द शुरू कर दिया जाएगा। यमुनानगर के हथनीकुंड बैराज की अपस्ट्रीम में डैम बनाया जाएगा, जिससे लाखों क्यूसेक पानी स्टोर हो सकेगा। फिर पूरा साल इसी पानी से दिल्ली, हरियाणा समेत विभिन्न राज्यों को पानी सप्लाई किया जाएगा। दिल्ली एनसीआर के चार जिलों में छठी से बारहवीं तक के एक बार फिर स्कूल खोल दिए गए हैं। दिल्ली एनसीआर समेत चार जिलों में बढ़ते प्रदूषण के चलते चौदह नवंबर को स्कूल पूरी तरीके से बंद करने के आदेश दिए गए थे। निजी संचालक अपनी मनमानी करते हुए लगातार पहले दिन से ही स्कूल खोल रहे हैं। हालांकि सरकारी स्कूलों में नियम लागू होने से सोमवार को स्कूल खोल दिए गए हैं। सोनीपत में छठी से बारहवीं कक्षा में पढ़ाई करने वाली छात्राएं जब स्कूल पहुंची तो उन्होंने खुशी जाहिर की। वहीं स्कूलों के टाइम में भी बदलाव किया गया है। जहां पहले साढ़े आठ बजे स्कूल खुलते थे तो वहीं अब दस से दो बजे तक क्लासेस लगेंगी। ठंड बढ़ने के चलते ये बदलाव किया गया है। भिवानी के हनुमान ठाड़ी में सैनिक कल्याण परिषद द्वारा महाराजा शूरसैनी जयंती महोत्सव मनाया गया। जयंती महोत्सव कार्यक्रम में लोकसभा सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह और कुरुक्षेत्र से सांसद नायब सैनी ने शिरकत की। कार्यक्रम में समाज से जुड़े मेधावी छात्रों और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेल स्पर्धा में मेडल लेने वाले खिलाड़ियों को विशेष सम्मान दिया गया। इसी बीच लोकसभा सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह और कुरुक्षेत्र सांसद नायब सैनी ने कहा कि महाराजा शूरसैनी के जीवन प्रसंग से प्रेरणा लेकर समाज के उत्थान के लिए काम करना चाहिए। शाह सतनाम सिंह की इकतीसवीं पुण्यतिथि पर डेरा सच्चा सौदा की Shah Satnam Greeness welfare food wing ने नरवान नागरिक अस्पताल में मरीजों को फल वितरित किए।
गुलाचेक में नेकी का घर संस्था की तरफ से विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसे महावीर दल अस्पताल में लगाया गया। रक्तदान शिविर ने डॉक्टर्स ने अपना योगदान भी दिया और युवाओं ने बढ़ चढ़कर इस शिविर में हिस्सा लिया। गुलाचीका में डेरा अनुयायियों की तरफ से मानवता की भलाई के लिए काम किया जा रहा है। इसके साथ ही वहां पर गरीब और असहाय लोगों को फल भी वितरित किए गए। गुलाचीका के एसडीएम ने डेरा अनुयायियों के मानवता भलाई के कामों की प्रशंसा की है। बता दें कि डेरा अनुयायियों द्वारा मानवता भलाई के लिए 135 कार्य चलाए जा रहे हैं। कोरोना काल से बंद फरीदाबाद के रैन बसेरों को अभी तक शुरू नहीं किया गया है। ओल्ड फ्लाईओवर के नीचे बने रैन बसेरे पर ताला लटका हुआ है। वहीं रैन बसेरे के बाहर बैठे लोगों का कहना है कि रैन बसेरे काफी दिनों से बंद है, कोई इसे देखने तक नहीं आया। अगर रैन बसेरे खुल जाए तो कड़ाके की ठंड में उन्हें सहारा मिल जाएगा। महम के गवलंबा गांव में पंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें ग्रामीणों ने बलंबा गांव के वाहनों के लिए टोल फ्री करने की बात कही। ग्रामीणों ने 23 दिसंबर का समय दिया है। इससे पहले ग्रामीण मदीना टोल को लेकर के चर्चा कर रहे थे, अधिकारियों से बातचीत करेंगे। उनका कहना है कि अगर इस दौरान बात नहीं बनती है तो रविवार गांव में फिर से एक पंचायत होगी, जिसमें कोई ठोस फैसला लिया जाएगा। फरीदाबाद के सिविल अस्पताल में युवाओं ने नुक्कड़ नाटक कर लोगों को स्वच्छता और बढ़ते प्रदूषण को लेकर के जागरूक किया। नाटक के माध्यम से उन्होंने वहां पर मौजूद लोगों को बताया कि प्रदूषण और स्वच्छता अभियान को आगे बढ़ाया जा सकता है और लोगों को अच्छा स्वास्थ्य प्रदान किया जा सकता है। तो लोगों से अपील करते हुए कहा कि वो अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखें और प्रदूषण भी ना फैलाएं, ताकि लोगों के स्वास्थ्य पर और किसी भी बीमारी का खतरा उन पर ना मंडराए। ओमिक्रॉन का खतरा हर दिन बढ़ता जा रहा है। देश में ओमिक्रॉन की संख्या अब 160 हो गई है। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के 6 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद ओमिक्रॉन के मरीजों की संख्या 54 हो गई है। महाराष्ट्र में कोरोना के 902 नए मामले सामने आए हैं और पिछले 24 घंटे में 9 संक्रमितों की मौत हो चुकी है। तमिलनाडु में कोरोना के 610 मामले सामने आए हैं, 4 लोगों की कोरोना के चलते जान चली गई। असम में कोरोना के 75 नए मामलों की पुष्टि हुई है, 2 मरीजों ने कोरोना के चलते दम तोड़ दिया। लद्दाख में कोरोना के 28 नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद सरकार ने कोरोना नियमों के पालन करने के लिए अपील की है। देश में कोरोना का कहर जारी है, जहां राजस्थान में ओमिक्रॉन के 17 मामले सामने आ चुके हैं। कर्नाटक में ओमिक्रॉन के 5 और नए केस सामने आए हैं। लोगों से अपील, कोरोना गाइडलाइन का पालन किया जाए।
देश में कोरोना के छह नए मामलों की पुष्टि हुई है। एक सौ बत्तीस मरीजों की कोरोना के चलते जान चली गई है। कन्ना में व्यापारी से फिरौती मांगने के मामले में वैश्य महासम्मेलन के प्रदेश अध्यक्ष राजीव जैन व्यापारी के घर पहुंचे और पीड़ित को मदद का भरोसा दिलाया। राजीव जैन ने कहा कि वैश्य महासम्मेलन पूरी तरीके से व्यापारी के साथ है, किसी भी कीमत पर उनके साथ गलत नहीं होने दिया जाएगा। प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में जाकर व्यापारियों के खिलाफ अत्याचार हो रहे हैं, जिसको लेकर के उन्होंने आवाज बुलंद की है। मुख्यमंत्री से मिलकर दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की मांग भी की गई। करनाल में सरकार की तरफ से खेलो इंडिया का कार्यक्रम किया गया। खेलो नीति के तहत खेलो इंडिया में लड़कियों की भागीदारी भी बढ़ती जा रही है। तो वहीं cm manohar lal ने खेल नीति को अच्छा बताया है। दो दिन तक चलने वाले इस ट्रायल के पहले दिन महिला फुटबॉल और बास्केटबॉल टीम के लिए खिलाड़ियों की चयन किया गया। ट्रायल में फुटबॉल के लिए करीब 170, बास्केटबॉल के लिए 80 महिला खिलाड़ियों ने भागीदारी की। इस दौरान महिला खिलाड़ियों के बीच कड़े मुकाबले देखने को मिले। कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती के अवसर पर कैथल सहकारी शुगर मिल के देसी गुड़ और शक्कर की बम्पर बिक्री हो रही है। शुगर मिल एमडी ने स्टॉल का औचक निरीक्षण किया तो वो गदगद हो गए। उन्होंने कहा कि सर्वोत्तम गन्ने की पेराई कर अनुभवी कारीगर गुड़ और शक्कर बनाते हैं। जगाधरी जेल में जिला एसपी संजीव पापड़ की अध्यक्षता में औचक तलाशी अभियान चलाया गया, जहां पूरे जेल के सुरक्षा कर्मियों ने गहनता से तलाशी ली। तलाशी के दौरान कोई भी निषेध वस्तु बरामद नहीं हुई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि तलाशी के समय स्वयं एसपी संजीव पातड़ मौजूद रहे। स्पेशल चेकिंग अभियान के दौरान बिजली चोरी पकड़ने गई विभाग की टीम पर गांव ने सांप की। इस पूरे मामले में टीम में मौजूद एसडीओ और जेई के साथ आरोपियों ने अभद्र व्यवहार किया और हाथापाई भी की। उनके मोबाइल और सरकारी दस्तावेज भी छीन लिए। यमुनानगर में आईटीआई के पास मॉडर्न कॉलोनी में दिन दहाड़े एक बुजुर्ग महिला से दो एक्टिवा सवार लुटेरों ने कान की बालियां छीनी और फरार हो गए। लूट की पूरी घटना पास में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। फिलहाल इसकी शिकायत गांधीनगर थाना में दे दी गई है। थाना प्रभारी जसवीर सिंह ने बताया कि शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर लिया गया है और जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
कैथल के उपमंडल कलायत में जनता किराना स्टोर के मालिक रामफल से 50 लाख की फिरौती मांगने वाले दो बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इन बदमाशों ने किराना स्टोर मालिक से 3 दिसंबर को फोन करके कहा था कि 50 लाख की फिरौती दो, नहीं तो गोलियां चलेंगी और तुम मारे जाओगे। कुरुक्षेत्र के शाहबाद में युवाओं को नशे से दूर रखने के लिए इन दिनों शाहबाद पुलिस विशेष अभियान चला रही है। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस बंद पड़ी दुकान की तलाशी ले रही है, जिसमें उनसठ पेटी अवैध शराब बरामद की गई है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और फरार आरोपी आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। फरीदाबाद में एक कार चालक ने रोड के किनारे खड़ी दो मासूम बच्चियों को रौंद डाला। गनीमत ये रही कि बच्चियां सकुशल बच गईं। हालांकि दोनों लड़कियों को तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया, जहां एक बच्ची को मामूली चोटें आई हैं तो वहीं दूसरी लड़की अस्पताल में उपचाराधीन है। वहीं पास लगे सीसीटीवी कैमरों में ये पूरी घटना रिकॉर्ड हो गई। फिलहाल पुलिस ने गाड़ी की पहचान कर ली है और आरोपियों की तलाशी भी शुरू कर दी है। गुरुग्राम के सेक्टर अड़तीस में एक शख्स की गोली मारकर के हत्या कर दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में ले लिया। मृतक इस्लामपुर गांव का रहने वाला बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है, आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। हिसार के अग्रोहा गांव में एक व्यक्ति ने अपने परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी और इसके बाद खुद भी आत्महत्या कर ली। सूचना मिलते ही डीआईजी बालवाल मौके पर पहुंचे हैं और घटनास्थल का मुआयना किया है। डीआईजी के मुताबिक घर के मुखिया ने मोक्ष प्राप्ति के लिए पूरे परिवार की हत्या कर दी। कुरुक्षेत्र के शाहबाद उपमंडल की झाड़ियों में एक अर्धजला अज्ञात शव मिला है, जिसे पुलिस ने कब्जे में ले लिया है और आगे की तफ्तीश शुरू कर दी है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी से हरियाणा समेत कई राज्यों में ठंड बढ़ सकती है, जहां हरियाणा के महेंद्रगढ़ में भी तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई है। महेंद्रगढ़ में ठंड बढ़ सकती है, जहां तापमान दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। इस दौरान खेतों में पाले की सफेद चादर भी नजर आई। तो वहीं पाला गिरने से किसानों की फसलों को नुकसान होने का अनुमान लगाया जा रहा है। दिल्ली में सुबह न्यूनतम तापमान चार दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने दिल्ली में सर्द हवाएं चलने का प्रकोप दिन भर जारी किया गया है। फिलीपींस में आए 270 किलोमीटर रफ्तार वाले राय नामक तूफान से रविवार को करीब तिरसठ लोगों की मौत हो गई। 208 लोगों की मौत का अनुमान लगाया जा रहा है।
बेहुल प्रांत के गवर्नर आर्थर याप ने बताया कि 10 लोग अब भी लापता हैं और 13 लोग घायल हुए हैं। उन्होंने कहा कि मृतकों की संख्या बढ़ सकती है। राय नामक तूफान से करीब सात लाख अस्सी हजार लोग प्रभावित हुए हैं। इनमें से तीन लाख लोगों को अपना आशियाना छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर पनाह लेनी पड़ी। अधिकारियों के मुताबिक अब तक केवल 21 इलाकों में बिजली आपूर्ति बहाल हो पाई है। तीन क्षेत्रीय हवाई अड्डों पर जल भराव अभी भी बना हुआ है। दिल्ली में प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। दिल्ली में ए क्यू आई दो सौ नब्बे दर्ज किया गया है। हिसार की आबो हवा बेहद खराब श्रेणी में बनी हुई है, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स दो सौ अठहत्तर के पार दर्ज किया गया है। फरीदाबाद में आबो हवा बेहद खराब श्रेणी में बनी हुई है, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स तीन सौ के पार दर्ज किया गया है। रोहतक में एयर क्वालिटी इंडेक्स दो सौ साठ दर्ज किया गया है। यहां पर दमा के मरीजों में सांस लेने में दिक्कत हो रही है। भिवानी में हवा की गुणवत्ता फिर से खराब श्रेणी में पहुंच गई है, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स दो सौ दस दर्ज किया गया है। सोनीपत में हवा की गुणवत्ता फिर से खराब हो गई और यहां पर ए क्यू आई तीन सौ के पार दर्ज किया गया है। साइबर सिटी गुरुग्राम में दीपावली के बाद से ही प्रदूषण की मार लगातार जारी है। यहां का ए क्यू आई दो सौ अस्सी के पार हो गया है। अंडर 19 वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम का ऐलान हो गया है। चार की चैंपियनशिप भारतीय टीम की कप्तानी इस टूर्नामेंट में दिल्ली के यश ढुल करेंगे। आंध्र प्रदेश के एसके रशीद को उपकप्तान बनाया गया है। अगले साल 14 जनवरी से under 19 world cup West Indies की मेजबानी में खेला जाएगा। अखिल भारतीय जूनियर चयन समिति ने आईसीसी अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए भारतीय टीम का चयन किया है।